Nursing versus MBBS, इन दोनों कोर्सेज में सबसे बेटर कोर्स कौन सा हो सकता है और दोनों कोर्स करने के पश्चात बोले तो आसानी से दोनों कोर्स पर पूछने का रास्ता कौन सा है, आज हम इस वीडियो के अंदर यही बात करने वाले हैं। मैं दिनेश कुमार स्वागत करता हूं आप सभी प्यारे बच्चों का Gs Planet Institute के ऊपर। फर्स्ट टाइम हमारे इस YouTube channel Gs Planet Institute से जुड़े हो तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम इन दोनों ही एग्जाम की प्रिपरेशन बहुत बेहतर तरीके से करवाते हैं। हम बिल्कुल एक एक डाउट को देखो कि नर्सिंग कौन कर सकता है और सर एमबीबीएस कौन कर सकता है, दोनों के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या योग्यता चाहिए, कितनी एज होनी चाहिए और कौन सा सिलेबस रहता है, सारी चीजें मैं बताऊंगा। अगर हमने नर्सिंग कर ली तो उसके बाद हमारा फ्यूचर क्या हो सकता है, अगर हमने एमबीबीएस कर ली तो उसके बाद हमारा फ्यूचर क्या है। तो इस वीडियो को पूरे एंड तक जुड़े रहना, आपके सारे डाउट दूर हो जाएंगे। जैसा कि आप सभी को पता होना चाहिए कि अगर आप ये दोनों कोर्स कर रहे हो, दोनों कोर्स करने के लिए सबसे पहले आपको ट्वेल्थ करना होगा और दोनों ही कोर्स के लिए ट्वेल्थ पास होना जरूरी है। और कौन से सब्जेक्ट से, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से। इन दोनों कोर्सेज को गर्ल्स भी कर सकती है और बॉयज भी कर सकते हैं। ठीक है भाई, नर्सिंग जरूरी नहीं कि गर्ल्स ही करे, बॉयज भी करते हैं, लड़के लड़की दोनों करते हैं, दोनों का ही बेटर स्कोप होता है। एमबीबीएस भी दोनों ही करते हैं। तो दोनों को करने के लिए पीसीबी से ट्वेल्थ पास होना चाहिए, मिनिमम 55% आपके ट्वेल्थ में होने चाहिए बच्चा। ठीक है, माध्यम कोई भी चलता है, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम, क्योंकि शुरुआत में आपको एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। दोनों ही एग्जाम के लिए एंट्रेंस एग्जाम होता है, मैं बताऊंगा कैसे कौन से टेस्ट होते हैं। और एज क्या होनी चाहिए, मिनिमम एज आपकी सत्रह साल होनी चाहिए, तब आप इनका फॉर्म फिलअप कर पाओगे। सर कौन कौन से एग्जाम होते हैं इनके अंदर जाने के लिए, एक तो होता है नीट का, आप नर्सिंग जो है वो नीट के थ्रू भी कॉलेज ले सकते हो, बट कुछ ऐसे स्टेट हैं जो प्योरली विदाउट नीट के कॉलेज देते हैं। जैसे अभी राजस्थान के अंदर एग्जाम हुआ था आरयूएचएस का, एम्स के अंदर गर्ल्स जा सकती है, यूपी BSc NURSING का एग्जाम होता है, एबीवीएमयू का वो अलग एग्जाम होता है, बिहार नर्सिंग का, झारखंड, मतलब हर स्टेट अपना अपना नर्सिंग एग्जाम कंडक्ट करवाने लग गया। और नीट के थ्रू बच्चे कम जाते हैं कंपेयर टू इसके, क्योंकि सारे बच्चे नर्सिंग का, तो नर्सिंग करने के लिए भी आपको एग्जाम देना होता है। सभी स्टेट के अंदर वही सिलेबस सेम आता है जो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ आप नीट की तैयारी करते हो। तो मतलब तैयारी करने के लिए तो आप दोनों को ही, मतलब दोनों कोर्सेज के लिए ही आपको पहले एंट्रेंस की तैयारी करने के लिए इलेवेंथ ट्वेल्थ आपकी स्ट्रांग होनी चाहिए। अब सपोज करो आपको एमबीबीएस कॉलेज मिल गया, देखो हम तो दोनों की ही कोर्स की तैयारी करवा रहे बहुत अच्छे से, और हमने एक अगस्त तक का ऑफर रख रखा है एंट्रेंस एग्जाम का, चार सौ निन्यानवे रुपए में सारे कोर्स, आप चाहे नीट की कर रहे हो, नर्सिंग की कर रहे हो, एम्स की लैब असिस्टेंट या कोई भी मेडिकल एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, उन सभी का कोर्स फोर डबल नाइन का कर रखा है अट्ठारह मंथ के वैलिडिटी के साथ। आप आपके कोई भाई बहन छोटे कोई भी आपकी फैमिली में तैयारी करना चाहिए कर सकते हो। डेमो क्लासेस वगैरह यूट्यूब की प्लेलिस्ट से देख सकते हो और एप्लीकेशन देख सकते हो, बहुत बेहतर तरीके से तैयारी चल रही है स्टूडेंट्स। आपके सामने कॉन्टैक्ट नंबर दिख रहे होंगे double nine two nine seven eight six three double seven, इस पर कॉल कर लेना। और एप्लीकेशन का नाम यही है Gs Planet Institute.
ऐप, इसको डाउनलोड कर लेना। एक अगस्त के बाद इसकी प्राइस दुगनी हो जाएगी। अब हम बात करना चाहिए, सपोज करो आपने नीट करी, नीट में आपके अच्छे स्कोर आए, आपके मार्क्स आए सब सिक्स फिफ्टी के अराउंड, आपको एक अच्छी कॉलेज मिल गई। अब अच्छी कॉलेज मिलने के बाद हमारा फ्यूचर क्या होगा? डियर स्टूडेंट, आप एमबीबीएस करें, एमबीबीएस करने के बाद आप एमडी कर सकते हो, एमडी करने के बाद आपको हॉस्पिटल वगैरह का इंचार्ज भी बना दिया जाता है और आपकी अच्छी सैलरी होती है। और देखो आप एमबीबीएस भी कर लोगे तो कोई भी हॉस्पिटल में आपको एक लाख के अराउंड कोई भी मतलब हॉस्पिटल वाला दे देगा, लेकिन आप साथ साथ डॉक्टर ऑफ मेडिसिन जरूर करते रहें, या फिर मास्टर इन हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन ये कोर्स कर सकते हो एमबीबीएस के बाद, या एमएस इन क्लिनिकल पैथोलॉजी। तो आपके पास तीन चार स्कोप बहुत अच्छे हैं। तो एमबीबीएस का तो अपने आप में ब्राइट फ्यूचर है। अब सबसे ज्यादा डर है कि सर अगर हम नर्सिंग कर लेते हैं तो क्या हमारा फ्यूचर खराब हो जाएगा? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। दोनों ही मेडिकल के कोर्स हैं और दोनों ही मेडिकल के टॉप कोर्सेज हैं। ठीक है, आपको लग रहा है कि पहली बार में ये जानकारी अच्छी लग रही है तो प्लीज इसको लाइक करना और अपना जो अनमोल कमेंट है ना वो जरूर करके जाना, ताकि अपकमिंग स्टूडेंट्स को मोटिवेशन मिले इनकी प्रिपरेशन करने के लिए। अब बात आती है सर नर्सिंग की। नर्सिंग करने के बाद क्या होगा? नर्सिंग करने के बाद आप नॉर्सेट का एग्जाम दे सकते हो, बट नॉर्सेट में क्या होता है, एट्टी ट्वेंटी का रेशियो है, मतलब अस्सी परसेंटेज गर्ल्स और ट्वेंटी परसेंटेज बॉयज जाते हैं। उसके अलावा और अदर नर्सिंग एग्जाम होते हैं जिनमें बराबर बराबर फिफ्टी फिफ्टी परसेंटेज रेशियो रहता है। कॉलेज लेक्चरर की तैयारी कर सकते हो। आप चाहते हो कि सर हम इस लाइन में बिल्कुल ही नहीं जाना चाहते, बट मेडिकल के थ्रू आप जैसे कोई भी कॉलेज होती है, सपोज करो आपने एसएमएस कॉलेज जयपुर है, इससे आपने BSc NURSING कर ली, चार साल बाद आप एमएससी करो और फिर उसके बाद कॉलेज लेक्चरर का आप इसका पेपर दे दो, तो आप उसके लिए भी बेनिफिट रहेगा आपके पास। उसकी सैलरी डेढ़ डेढ़ दो दो लाख। तो नर्सिंग करने के बाद बस ये है कि नर्सिंग का थोड़ा सा रास्ता आसान है, एमबीबीएस में बेटा मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। नीट के लिए मेहनत करोगे, फिर एमबीबीएस में कोर्स जो है दोनों के दोनों, जब आप एमबीबीएस का कोर्स कर रहे होंगे तब आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत मेहनत, तब जाके आप एक डॉक्टर बन पाते हो और डॉक्टर बनने के पश्चात भी आपकी मेहनत जारी रहेगी। ठीक है, नर्सिंग वाले में थोड़ी सी मेहनत कम है, बट ऐसा नहीं कि नर्सिंग वाले बच्चे मेहनत नहीं करते, क्योंकि दोनों ही बच्चे मेडिकल लाइन से आए तो मेहनत तो इनको भी करनी पड़ेगी। बट इसके पास भी रास्ता है कि ये नहीं कि आप अगर नर्सिंग कर लोगे, बहुत ब्राइट फ्यूचर है नर्सिंग के अंदर। ये एकमात्र ऐसा इंस्टीट्यूट है जो आपको दोनों एग्जाम की प्रिपरेशन करवा रहा है और दोनों ही तरह के बच्चों को गाइड कर रहा है, चाहे नर्सिंग के हो चाहे नीट के। मेरे लिए तो दोनों बच्चे ही समान है, मेहनत दोनों ही कर रहे हैं और सिलेक्शन दोनों का ही होना चाहिए। तो आप डीमोटिवेट ना हो, अगर आपका नीट में नहीं हुआ तो आप नर्सिंग की तैयारी कर सकते हो। अभी दो हज़ार चौबीस में एग्जाम होंगे, दो हज़ार तेईस के मैक्सिमम एग्जाम हो चुके हैं। इस चैनल से जुड़ जाओ, हम बहुत बेहतर प्रिपरेशन करते हैं, करवाते हैं, आपके लिए प्लेलिस्ट बनी हुई, सब कुछ आपके लिए। तो आपके पास फ्यूचर है, आप कॉलेज लेक्चरर बन सकते हो, किसी भी हॉस्टल में सीएनओ आपको बना देंगे, तो आपके पास पोस्ट खूब है, बस आप करो। ऐसा नहीं कि आपने ट्वेल्थ में साइंस ली और उसके बाद आप सर अब हमारा कोई फ्यूचर नहीं, फ्यूचर आपके पास है, चीजें आपके हाथ में, मेडिकल लाइन में जाना है तो इन दोनों में से कोई भी कोर्स कर सकते हो। एमबीबीएस के लिए मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी in comparison, in comparison to nursing. ठीक है, बाकी आप तैयारी करते रहो, जुड़े रहो, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अगर आप चाहते हो कि ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलते रहे तो प्लीज लाइक करके कमेंट जरूर करना, ताकि हम ऐसी ही वीडियो आप लोगों के लिए और बना पाए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद साथियों।